चलो दोस्तों, शुरू करते हैं बाप बेट, Baap Sher To Beta Shawa Sher. दोस्तों, मैंने पढ़ी, बहुत अच्छी कहानी लगी, इसलिए आपको आपको भी आपके सामने लोड कर रहा हूँ, आपको भी अच्छी लगेगी। अच्छी लगते ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना दोस्तों। चलो शुरू करते हैं फिर। बहुत समय पहले की बात है, विराटनगर राज्य में ज्योतिषाचार्य हरिवल्लभ रहते थे। विराटनगर में उनकी ज्योतिषी विधा का डंका बजता था। जन्मपत्री देखकर वे जो भी बताते सत्य निकलता। सुना हरिवल्लभ जी, जन्मपत्री देखकर जो भी घोषणा करते हैं बिल्कुल सही निकलती है, क्या यह सच है? लगता है तुम हरिवल्लभ जी के यहाँ जन्मपत्री दिखाने पहली बार आए हो, तभी ऐसी बातें कर रहे हो। अरे भाई, हरिवल्लभ जी की जिह्वा में सरस्वती का वास है, ये जो भी घोषणा करते सच होकर रहती है। इतनी कम उम्र में ज्योतिषी विद्या का इतना ज्ञान आश्चर्य है। उनकी पत्नी प्रथम बार गर्भवती हुई थी। प्रसव काल पूरा हो चुका था, तब एक दिन उनकी पत्नी को प्रसव पूर्व की पीड़ा होनी आरंभ हो गई। ललिता, धीरज रखो, अभी गंगादाई को बुला कर लाता हूँ। कुछ देर बाद वह गंगादाई को साथ लेकर वापस लौटा। ललिता के कक्ष में गंगादाई के जाने से पहले उसने गंगादाई को एक गुलाब का फूल देते हुए कहा, गंगादाई, अपनी जन्म पत्री देखकर मैंने यह तो पता लगा लिया है कि ललिता के ठीक ठाक संतान होगी और वह पुत्र ही होगा। अतः जैसे ललिता पुत्र को जन्म दे, तुम उसी क्षण यह फूल कमरे के बाहर फेंक देना। इस कार्य में तनिक भी देरी न करना। गुलाब के फूल को कमरे के बाहर गिरा देखकर मुझे पुत्र के जन्म का सही समय पता चल जाएगा। ठीक समय जानकर ही मुझे उसके जन्म पत्री बनानी है। मैं इस बात का ध्यान रखूंगी ज्योतिषाचार्य जी। तब हरिवल्लभ कागज कलम और पंचांग ले वही कक्ष के बाहर बैठ गया। इधर कुछ देर बाद ललिता ने एक हष्टपुष्ट पुत्र का जन्म दिया। क्या बात है, बच्चा पैदा होने के बाद रोया क्यों नहीं? बच्चा रोएगा नहीं तो बचेगा कैसे? तब उसने नवजात शिशु की कमर पर दो तीन चपत लगाई। शिशु तत्काल ही सांस लेकर रोने लगा। शुक्र है बच्चा रोया तो सही हुआ। तभी सहसा उसे कुछ याद आया। वो मैं तो बच्चे के जन्म के पश्चात गुलाब का फूल कक्ष के बाहर फेंकना ही भूल गई। उसने जल्दी से थोड़ा सा पर्दा हटा गुलाब का फूल बाहर की ओर उछाल दिया, मगर तब तक काफ़ी देर हो चुकी थी। बच्चे का जन्म हुए पंद्रह मिनट से भी ऊपर हो चले थे। हरिवल्लभ ने गुलाब का फूल कक्ष के बाहर पड़ा देखकर सोचा, तो बच्चे ने अब जन्म लिया है। हरिवल्लभ ने तुरंत पंचांग खोला, गणना करके इष्टकाल निकला। तत्पश्चात बच्चे की जन्म पत्री बनाई। वो यह क्या, बच्चे के ग्रह योग के अनुसार उसके दर्शन करते उसके पिता यानी मैं चल बसूंगा। अब क्या करूं मैं, यदि यहाँ रहा तो बच्चे पर कभी न कभी मेरी दृष्टि पड़ेगी, अतः मैं बच्चे को कभी भी देख न सकूं, इसके लिए मुझे क्या करना चाहिए? हरिवल्लभ अजीब ऊहापोह में पड़ गए। तभी उसके दिमाग में एक विचार आया।
सबसे सरल उपाय तो यही रहेगा कि मैं इसी समय घर छोड़कर चला जाऊँ, तभी अपने जीवन की रक्षा कर पाऊँगा। यह सोचते उसने अपना पोथी पतरा उठाया, चुपचाप दबे पाँव उसी समय घर से बाहर निकल गया। इधर थोड़ी देर बाद जब ललिता को होश आया तो उसने गंगादाई से कहा, गंगादाई, तुमने बच्चे के पिता को इसके होने की सूचना दी या नहीं? ललिता ज्योतिषाचार्य जी को पुत्र होने की सूचना तो मैं गुलाब बाहर फेंक कर दे चुकी हूँ। अब तक तो उन्होंने बच्चे की जन्म पत्री भी बना ली होगी। तो जाओ जरा बाहर जाकर उनसे मालूम करके आओ कि बच्चे की जन्म पत्री क्या कहती है, बच्चा हमारे लिए शुभ है या अशुभ है। अभी लो ललिता। गंगादाई तेजी से कक्ष से बाहर आई। यह क्या, ज्योतिषाचार्य तो अपने स्थान पर नहीं है, वे कहाँ चले गए? वह वापस ललिता के पास आई। क्या बात है गंगा गंगादाई, तुम परेशान सी लग रही हो। ललिता, ज्योतिषाचार्य अपने स्थान पर नहीं है, न जाने कहाँ चले गए हैं। सुनकर ललिता चौंकी। क्या कह रही हो गंगादाई, ऐसी शुभ घड़ी में वे घर छोड़कर कैसे जा सकते हैं? रात होने पर जब हरिवल्लभ ललिता का सारा दिन हर, हरिवल्लभ की परीक्षा करते करते बीता नहीं, रात होने पर जब हरिवल्लभ घर वापस नहीं आया तो ललिता का धैर्य जवाब देगा। स्वामी कहीं किसी झमेले में न तो नहीं फंस गए, अब तक तो उन्हें हर, हर हालत में घर वापस लौट आना चाहिए था। संबंधी और पड़ोसियों ने भी हरिवल्लभ को चारों ओर काफी तलाश किया पर हरिवल्लभ उन्हें कहीं नहीं मिला। अब तो ललिता बुरी तरह घबरा उठी। हे भगवान, यह मुझ पर तूने कैसी विपदा डाली। एक और पुत्र जन्म की खुशी तो दूसरी ओर पति के विछोह का दुख, समझ में नहीं आ रहा कि मैं हंसूं या रोऊं। जब कुछ नहीं सोचा तो वह फूट फूट कर रोने लगी। हरिवल्लभ को वापस नहीं आना था तो सो वापस नहीं आता। विवश ललिता के लिए अपने पुत्र का लालन पालन करने लगे। घर में जो थोड़ा बहुत धन था जल्दी वह पुत्र के लालन पालन में खर्च हो गया। अब मैं क्या करूं, किससे सहायता की भीख मांगूं, पुत्र किरोड़ी वल्लभ को कैसे पालूं पोसूं। जब फाके मारने की नौबत आ गई तो हार को उसने लोगों के यहाँ चौका बर्तन करना और खाना बनाना शुरू कर दिया। इस प्रकार वह जैसे तैसे अपना और अपने पुत्र किरोड़ी वल्लभ का पेट पालने लगी। धीरे धीरे किरोड़ी वल्लभ पूरे पाँच वर्ष का हो गया। आस पड़ोस की स्त्रियां उसे देखकर भौं सिकोड़ती, बड़ा मनहूस है यह किरोड़ी वल्लभ, इसके पैदा होते इसका बाप लापता हो गया, हंसता खेलता घर तबाह होकर रह गया। किरोड़ी वल्लभ की समझ में कुछ न आता तो वह बाल सुलभता से ललिता से पूछता, माँ लोग मुझे मनुष्य क्यों कहते हैं, मेरे पिता कहाँ लापता हो गए? ललिता उसके प्रश्नों को चुप रहकर टाल देती। लेकिन एक दिन जब वह हाथ धोकर ललिता के पीछे पड़ गया तो, बेटा सच क्या है यह तो भगवान ही जाने, तेरे पिता पंचांग लिंग तेरे जन्म की प्रतीक्षा में कक्ष से बाहर बैठे थे। तभी पता नहीं क्या हुआ कि अपने पोथी पत्रे लेकर घर से चले गए, इसलिए सब लोग तुम्हें मनुष्य कहते हैं। वो तो यह बात है। किरोड़ी वल्लभ का मुंह उतर गया। यह देखकर ललिता ने उसे समझा, तू उदास क्यों होता है बेटा, तेरे पिता चाहते थे कि उनका बेटा उनसे भी ज्यादा बुद्धिमान और ज्योतिष शास्त्र का ज्ञाता बने। अब तो शिक्षा ग्रहण करने योग्य हो गया, मैं तुम्हें उन्हीं विपुल ऋषि के पास शिक्षा देने हेतु लेकर जाऊंगा जिस जिन विपुल ऋषि से तुम्हारे पिता ने ज्योतिष शास्त्र बुद्धिमानी की शिक्षा ली थी।
माँ ज्योतिष शास्त्र की शिक्षा ग्रहण करके मैं पिताजी की इच्छा अवश्य पूरी करूँगा। ललिता उसी दिन से लेकर शुभ वन में विपुल ऋषि के आश्रम में पहुँची। ऋषिवर, यह किरोड़ी वल्लभ आपके भूतपूर्व शिक्षा हरिवल्लभ का पुत्र है। मैं इसकी माँ हूँ। मैं इसे आपके श्री चरणों में छोड़ने आई हूँ। मैं चाहती हूँ कि आप इसे ज्योतिष शास्त्र की उचित शिक्षा दें और इसे बुद्धिमान बनाए। ठीक है देवी, मैं तुम्हारे पुत्र को अवश्य शिक्षा दूँगा, लेकिन इसे तुम क्यों लेकर आए हो? इसका पिता कहाँ है? सुनकर ललिता की आँखों में आँसू भर आए। क्या बात है देवी, मेरी बात सुनकर तुम रोने क्यों लगे? ओ देवी, तब रोते रोते ललिता ने हरिवल्लभ के बारे में बताया। ओ देवी, यह तो तुम्हारे साथ बहुत ही बुरा हुआ। ऋषिवर, जो हुआ सो हुआ। अब तो इसी आस पर जी रही हूँ, अब तो इसी आस पर जी रही हूँ कि किरोड़ी वल्लभ आपकी छत्र छाया में रहकर ज्ञान अर्जित करे ताकि बुढ़ापे में मुझे कुछ शांति मिल सके। तुम फिक्र मत करो देवी, अब मैं किरोड़ी वल्लभ को तभी तुम्हारे पास भेजूँगा जब यह अपनी शिक्षा पूर्ण कर लेगा। तब ममता का गला घोट भरे हृदय से वह किरोड़ी वल्लभ को विपुल ऋषि के पास छोड़ अकेले घर वापस लौट गए। अब किरोड़ी वल्लभ विपुल ऋषि के आश्रम में रहकर उनसे ज्योतिष शास्त्र की शिक्षा ग्रहण करने लगा। ज्योतिष शास्त्र की शिक्षा के साथ साथ वह उनसे ज्ञान ध्यान में बुद्धिमानी की शिक्षा भी लेने लगा। इस प्रकार उसने आश्रम में रहकर विपुल ऋषि से पूरे बीस वर्ष शिक्षा ली। तत्पश्चात एक दिन, बेटा किरोड़ी वल्लभ, आज तुम्हारी शिक्षा पूर्ण हुई। अब मैं तुम्हारी बुद्धिमानी व ज्योतिष शिक्षा की अलग अलग परीक्षा लूँगा। बताइए गुरुवर, मुझे ऐसी कैसी परीक्षा देनी होगी? सबसे पहले तुम्हें अपनी बुद्धिमानी की परीक्षा देनी होगी। इसके लिए तुम्हें धारा नगरी जाना होगा। वहाँ का राजा धन्नामल बहुत ही सख्त मिजाज है। उसे यह जरा भी पसंद नहीं कि उसके महल के सामने से कोई भी सवारी गुजरे। उसने महल के बाहर लिखवा दिया कि कोई भी आदमी किसी भी प्रकार के वाहन में बैठकर महल के बाहर से न निकले। यदि आज्ञा का पालन न किया तो दोषी व्यक्ति को भारी जुर्माना अदा करना होगा। तुम्हें धारा नगरी जाकर घमंडी व मगरूर राजा धन्नालाल का घमंड तोड़ना है और उससे महल का बंद रास्ता खुलवाना। यदि तुम ऐसा कर सके तो तुम बुद्धिमानी की परीक्षा में उत्तीर्ण माने जाओगे। गुरुदेव, मैं आज ही धारा नगरी की ओर प्रस्थान करता हूँ। तब विपुल ऋषि से आशीर्वाद ले किरोड़ी वल्लभ धारा नगरी की ओर चल पड़ा। धारा नगरी पहुंचकर वह सर्वप्रथम एक सराय में रुका। वहां उसने सराय में रुकने वाले यात्रियों की हस्तरेखा देखकर पहले काफी धन एकत्रित किया। तुम पश्चिम दिशा की ओर यात्रा करो, उस दिशा में तुम्हें व्यापार से सफलता मिलेगी। तत्पश्चात एक दिन किराए पर ले, एक रथ किराए पर ले उसमें बैठ राजा धन्नामल के महल की ओर चल दिया। जैसे उसका रथ धन्नामल के महल के नजदीक पहुंचा, पहरेदारों ने आगे बढ़कर उसका रथ रोक लिया। एक कौन हो तुम, जानते नहीं रथ किधर से ले जा रहे हो? राजा धन्नामल का हुक्म है कि उनके महल के सामने से कोई भी सवारी ना निकले, नहीं तो नहीं तो क्या करोगे तुम, तुम्हारे क्या करेंगे तुम्हारे राजा धन्नामल?
पहरेदार कड़ता हुआ बोला, हमारे महाराज को शोर सभा शोर शराबा बिल्कुल पसंद नहीं, इसलिए उनकी ओर से ऐसा फरमान जारी किया गया, जो भी शाही फरमान की अवहेलना करेगा उसे जुर्माना देना होगा। बस जुर्माना बोलो, कितना जुर्माना दूं? पहरेदार सख्ती से बोला, तुम्हें जुर्माने में चार स्वर्ण मुद्रा देनी होगी, मुझे मंजूर है। किरोड़ीमल ने झट जेब से चार स्वर्ण मुद्रा निकाली, उन पहरेदार को देता हुआ बोला, लो पहरेदार, मगर अब अब हम प्रतिदिन जुर्माना अदा करके रथ को इधर से निकाला करेंगे। किरोड़ी वल्लभ पहरेदारों को स्वर्ण मुद्रा दे रथ को वहां से आ, ले आगे आगे ले गया। इधर जब महल में राजा धन्नामल ने रथ के टापों, घोड़ों के टापों की आवाज़ सुनी तो उसने फौरन पहरेदारों को अपने पास बुलाया। अभी कुछ देर पहले किसका रथ महल के बाहर से गुजरा था? पहरेदारों ने कांपते हुए धन्नामल को किरोड़ी वल्लभ के बारे में बताया। महाराज, वह आदमी जुर्माने में चार स्वर्ण मुद्रा दे गया और कल फिर महल के बाहर से रथ लेकर गुजरने के लिए कह गया है। ऐसा ठीक है, कल भी यदि वह आदमी हमारे महल के आगे से निकले तो उससे जुर्माने में आठ स्वर्ण मुद्राएं वसूल करना। जो आज्ञा महाराज। एक पहरेदार ने आगे बढ़कर चारों स्वर्ण मुद्रा धन्नामल को दी और फिर दोनों पहरेदार कक्ष से निकल गए। दूसरे दिन किरोड़ी वल्लभ फिर रथ में बैठकर महल के पास पहुंचा तो पहरेदारों ने आगे बढ़कर फिर उसका रथ रोक लिया। एक क्या तुमने महल के बाहर लिखे फरमान को नहीं पढ़ा? राजा धन्नामल के वफादार चौकीदार, उस फरमान को तुम ही पढ़ो। हाँ, यह बताओ आज मुझे कितने जुर्म कितना जुर्माना देना होगा? आज तुम्हें जुर्माने में आठ स्वर्ण मुद्राएं देनी होगी। किरोड़ीमल ने जेब से आठ स्वर्ण मुद्राएं निकाली और पहरेदार को दे वहां से आगे चल दिया। फिर तो यह प्रतिदिन का काम बन गया। किरोड़ी वल्लभ के रथ में बैठ महल के बाहर से गुजरता, पहरेदार पहले दिन से दुगनी स्वर्ण मुद्रा जुर्माने के रूप में उससे वसूल करता और किरोड़ी वल्लभ हंसते हंसते महल के सामने से रथ ले जाता। जब इस प्रकार कई दिन गुजर गए और किरोड़ी वल्लभ ने हार नहीं मानी तो धन्नामल परेशान उठा। उसने पहरेदारों को अपने पास बुलाया। महाराज, हमसे कोई गलती हो गई क्या? महाराज, हम तो जुर्माने की स्वर्ण मुद्रा प्रतिदिन आपको दे जाते हैं। सो तो ठीक है पहरेदारों पर हमने हार मानना नहीं सीखा। वह किरोड़ी वल्लभ स्वर्ण मुद्रा देकर रोज हमारा अपमान करके चला जाता है। सो तो है महाराज। सहसा कुछ सोचकर धन्नामल के चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ाई। वह पहरेदारों से बोला, उस मगरूर रथ वाले का नाम किरोड़ी वल्लभ है ना? जी महाराज। वह काफी धनवान लगता है शायद। इसमें क्या शक है महाराज, धनवान है तभी तो प्रतिदिन इतनी स्वर्ण मुद्रा जुर्माने में दे जाता है। तब तो छोटी रकम जेब में रखना उसकी शान के खिलाफ होगा। सो तो है महाराज। बस तो बन गया काम। तुम ऐसा करना, कल जब किरोड़ी वल्लभ रथ लेकर महल के बाहर से गुजरे तो तुम उससे जुर्माने में कौड़ी मांगना और तब तमाशा देखना। महाराज, यह क्या कह रहे हैं आप, कौड़ी भी कोई मांगने की चीज़ है?
इसके अलावा किरोड़ी वल्लभ को नीचा दिखाने का और कोई रास्ता भी तो नहीं है। दूसरे दिन जैसे किरोड़ी वल्लभ का रथ महल के बाहर रुका, सब राजा धन्नामल महल के द्वार पर आ खड़े हुए। धन्नामल को देख पहरेदारों का साहस बढ़ा। किरोड़ी वल्लभ जी, आज तुम जुर्माना अदा नहीं कर सकोगे। तुमने यह सोच कैसे लिया? बोलो, कितनी स्वर्ण मुद्रा दूँ? कल से दुगनी, चौगनी, आठ गुनी या अधिक? नहीं नहीं, आज इतना जुर्माना नहीं चाहिए। आज तो जुर्माने में तुम सिर्फ़ एक कोड़ी दे दो। क्या कहा कोड़ी? अरे स्वर्ण मुद्राएँ मांगो, स्वर्ण मुद्राएँ मुझसे जुर्माने में कोड़ी मांगते हो, तुम्हें लज्जा नहीं आ रही क्या? नहीं, लज्जा कैसी? आज तो मैं जुर्माने में केवल एक कोड़ी चाहिए। क्या बकवास करते हो पहरेदार? कल तक तो जुर्माने में स्वर्ण मुद्राएँ वसूल करते थे, आज क्या तुम्हारा दिमाग फिर गया है? न तो दिमाग फिरा और न चल गया है। हम लोग तो बस महाराज धन्नामल के हुक्म का पालन कर रहे हैं। तब किरोड़ीमल ने मुस्कुराते हुए जेब से स्वर्ण मुद्राओं की थैली निकाली। लो, इन स्वर्ण मुद्रा से हज़ारों कोड़ियाँ आ जाएँगी। जब तुम और तब तुम और तुम्हारे महाराज बैठकर जी चाहे जितनी कोड़ियाँ खेलना। तब तो धन्नामल के क्रोध का कोई और छोर न रहा। वाह चाल किरोड़ी वल्लभ अपनी जबान को लगाम लगा। देख ली तुम्हारी औकात, कोड़ी पास में नहीं और नाम रख लिया किरोड़ी वल्लभ। आज से सिर्फ़ तुम कोड़ी मल्ल कोड़ी वल्लभ रहोगे, केवल कोड़ी वल्लभ। आप ठीक कह रहे हैं राजा भिखारी मल जी। क्या तुमने मुझे भिखारी मल कहा? तुम्हारे लिए यही नाम उचित है राजा भिखारी मल। तुम अपने शब्द वापस लो। जानते नहीं मेरा नाम भिखारी मल न होकर धन्नामल है। राजन, जब आपने अपनी औकात ही गिरा दी तो आप धन्नामल से भिखारी मल न हो गए। कल तक तो आप मुझसे स्वर्ण मुद्रा का जुर्माना वसूल करने की औकात औकात रखते थे और आज कोड़ी पर उतर आए हो। इसलिए तुम आज से भिखारी मल हो, न कि धन्नामल। किरोड़ी वल्लभ की बात सुनकर एक पल के लिए धन्नामल का मुँह क्रोध से लाल हो गया, फिर वह हंसने लगा। किरोड़ी वल्लभ, निश्चय तुम बुद्धिमान व्यक्ति हो। हम हम तुम्हें नीचा दिखाने चले थे, पर तुमने तो हमें उल्टा सबक सिखा दिया। हम तुम्हारी बुद्धिमानी पर प्रसन्न हैं। राजन, यदि आप मुझसे खुश है तो मेरी एक प्रार्थना स्वीकार कर लीजिए। क्या प्रार्थना तुम्हारी? राजन, अपनी सुविधा के लिए किसी भी पथ पर यात्रियों के आने जाने की रोक लगाना उचित नहीं है। आप इस राह पर लगी रोक हटाकर इस रास्ते को सर्वसाधारण के लिए खोल दीजिए। ठीक है किरोड़ी वल्लभ जी, हम आज इस सड़क को सर्वसाधारण के लिए खोल देते हैं। धन्नामल के आदेश पर राजमहल के बाहर से होकर गुजरने वाली सड़क उसी समय लोगों के लिए खोल दी गई। मेरा कार्य पूरा हुआ, मुझे गुरुदेव के पास लौट जाना चाहिए, लौट चलना चाहिए। किरोड़ी वल्लभ उसी दिन धारा नगरी से चल दिया। आश्रम में पहुंचकर उसने विपुल ऋषि को विस्तार पूर्वक सारी बात बताते हुए कहा, गुरुदेव, आपकी आज्ञा अनुसार मैं धारा नगरी के महल के बाहर वाली बंद सड़क को प्रजा के आवागमन के लिए खुलवाया हूँ। सुनकर विपुल ऋषि हंस पड़े। किरोड़ी वल्लभ, तुम बुद्धिमानी की परीक्षा में तो उत्तीर्ण हुए, अब तुम्हें ज्योतिषी विधा की परीक्षा और उत्तीर्ण करनी है।
इसके लिए तुम्हें प्रशांत नगर राज्य में जाना होगा। वहाँ इन दोनों अकाल पड़ा हुआ। वर्षा कब हो गया जानने के लिए वहाँ के राजा महिपाल ने ज्योतिष सम्मेलन आयोजित किया। तुम्हें ज्योतिष सम्मेलन में शामिल होकर वर्षा होने के बारे में सभी भविष्यवाणी करनी है। यदि तुमने ऐसा किया तो तुम परीक्षा में भी उत्तीर्ण, तुम दूसरी परीक्षा में उत्तीर्ण माने जाओगे। किरोड़ी वल्लभ विपुल ऋषि से आशीर्वाद ले उसी समय प्रशांत नगर की ओर चल दिया। चलते चलते वह प्रशांत नगर के समीप जा पहुंचा। वह बहुत गर्मी है, थोड़ी देर पेड़ के नीचे बैठकर विश्राम कर लूँ, तब आगे बढ़ूंगा। उस किरोड़ी वल्लभ के पेड़ के नीचे बैठकर सुस्ताने लगा। उसी समय उसकी नज़र एक नेवले पर पड़ी। नेवला किसी पर झपटने का तैयार है। उसने उठकर झाड़ी के दूसरी ओर देखा। वो नेवला सांप के बच्चों पर घात लगाए बैठा, सांप के बच्चों पर घात लगाए बैठा है। नेवला सांप के बच्चों को अवश्य मार देगा। उसका दिल में सांप के बच्चों के प्रति दया उमड़ आई। उसने तत्काल ही एक बड़ा सा पत्थर उठा नेवले की ओर फेंका। पत्थर की मार से नेवला वहां से भाग खड़ा हुआ। सांप के बच्चे भी रेंग कर अपने बिल में घुस गए। कुछ ही देर बाद बिल में से एक नागिन लहराती हुई बाहर निकली। वह किरोड़ी वल्लभ के पास आकर बोली, तुमने नेवले से मेरे बच्चों को बचाकर मुझ पर बहुत उपकार किया है। मैं तुम्हारा खजाना तुम्हें वापस लौटा दूंगी। मेरा खजाना? हाँ, तुम्हारा खजाना। पास के खंडरों में तुम्हारा खजाना दबा पड़ा है। उस खजाने को केवल तुम ही ले सकते हो और किसी के हाथ का स्पर्श पाते हुए खजाना जलकर राख हो जाएगा। नागिन, खजाना मेरा कैसे होगा? क्या इस विषय में मुझे कुछ बताओगे? सुनो, पिछले जन्म में तुम एक प्रतापी राजा थे। एक बार तुम्हारा नन्हा पुत्र महल के उद्यान में सोया था। उसके कोमल चेहरे पर धूप पड़ रही थी। मेरे पति नागराज ने राजकुमार को धूप से बचाने के लिए उसके ऊपर अपना फन फैला दिया। तभी तुम वहां से गुजरे। नागराज को गलत समझकर तुमने तलवार के एक ही वार से उसके उनके दो टुकड़े कर दिए। यह देखकर मैं बहुत दुख उठ, दुखी उठी। तुम सक एक सक दयालु राजा थे, इसलिए मैंने तुम्हारा अनिष्ट करना तो ठीक नहीं समझा, पर मैंने तुम्हारे खजाने पर अपनी सगी संबंधियों को लेकर कब्जा कर लिया। कुछ समय बाद धन के अभाव में तुम्हारे पड़ोसी राजा ने तुम्हें युद्ध में हराकर मार दिया और मेरी मन चाही हो गई। पर आज नेवले से मेरे बच्चों की रक्षा करके तुमने मुझ पर एहसान कर दिया, एहसान कर दिया। मैं तुमसे नाराज नहीं हूँ, इसलिए मैं तुम्हारा खजाना तुम्हें सौंपना चाहती हूँ। पर वह खजाना है कहाँ? तुम मेरे पीछे पीछे चले आओ, मैं तुम्हें खजाने का रास्ता दिखाती हूँ। शीघ्र ही दोनों एक खंडर के समीप जा पहुंचे। फुस कहकर नागिन आगे बढ़ चली। नागिन की फुकार से पत्थरों के बीच रास्ता बन गया था। यही खजाने का रास्ता, आओ मेरे साथ। किरोड़ी वल्लभ सीढ़ियां उतरकर नागिन के साथ खजाने में पहुंचा। इतनी दौलत! शीघ्र ही खजाने की रक्षा करते अनगिनत सांपों ने उसे घेर लिया। यह देखकर नागिन ने सांपों से कहा, कोई भी किरोड़ी वल्लभ को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। यह खजाना इसका है। आज से इस खजाने को मैं इन्हें सौंप रही हूँ। नागिन का कथन सुनते सारे नाग चुपचाप खंडर से बाहर चले गए।
तब किरोड़ी वल्लभ ने नागिन से कहा, नागिन, इस समय तो मैं आवश्यक कार्य से प्रशांत नगर जा रहा हूँ। वहाँ से वापस लौटते समय मैं खजाने को यहाँ से ले जाऊँगा। मेरे वापस लौटने तक तुम इस खजाने की और रक्षा कर, तुम्हें इस खजाने की और रक्षा करनी होगी, ठीक है? तब नागिन से विदा ले किरोड़ी वल्लभ पुनः प्रशांत नगर की ओर चल दिया। इसे कहते हैं किस्मत। एक ही झटके में किस्मत ने मुझे खजाने का मालिक बना दिया। जल्दी वह जल्दी वह प्रशांत नगर जा पहुँचा। लगता है सभी ज्योतिषी ज्योतिषी सम्मेलन में भाग लेने के लिए राज दरबार की ओर ही जा रहे हैं। मुझे भी इनके पीछे पीछे महल की ओर चलना चाहिए। अन्य ज्योतिषियों के साथ किरोड़ी वल्लभ भी राज महल राज दरबार में जा पहुँचा। जब सभी ज्योतिषियों ने अपने ज्योतिषी ने अपना अपना स्थान ग्रहण कर लिया तो राजा महिपाल ने घोषणा की, आप सभी लोग जानते कि ज्योतिष सम्मेलन हमने क्यों बुलाया है। आप सभी विद्वान हैं। ज्योतिष ज्योतिष से गणना करके बताए कि राज्य में वर्षा कब होगी। सभी भविष्यवाणी करने वालों को उचित पुरस्कार दिया जाएगा। गणना करके सख्त ज्योतिषी ने घोषणा की। एक ज्योतिषी ने घोषणा की, महाराज, वर्षा का योग तो है ही नहीं हो। महिपाल बुरी तरह परेशान उठा। एक तब एक अधेड़ ज्योतिषी ने उठकर महिपाल से कहा, महाराज घबराइए नहीं, मेरी गणना के अनुसार आज शाम पाँच बजकर दस मिनट पर वर्षा होने का योग है। अच्छा। किरोड़ी मल भी अपनी गणना पूरी कर चाहे तुरंत अपने स्थान से उठकर राजा महिपाल से बोला, महाराज वर्षा पाँच बजकर दस मिनट पर नहीं अपितु पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर होगी। किरोड़ी वल्लभ का कथन सुनकर अधेड़ जोशी का मुँह लाल हो गया। तीखी आवाज में उससे बोला, तू कल का छोकरा हमारी गणना में दोष निकालता रहे। मैं तो वर्षों वर्षा होने के साथ साथ एक दाव और भी करता हूँ। वर्षा के साथ साथ ओले भी पड़ेंगे। एक एक ओला पचास पचास ग्राम का होगा। आपका यह कहना तो ठीक है कि वर्षा के साथ ओले भी पड़ेंगे, पर यह कहना गलत है कि ओले एक एक छटाक के होंगे। ओले एक एक छटाक के नहीं उससे कुछ कम के होंगे। ठीक है, ऐसा ही सही। इस समय चार बजे पाँच बजकर दस मिनट पर सभी इस बात का फैसला हो जाए कि कौन गलत है कौन सही। लेकिन आकाश में चमकता सूरज तो आग उगल रहा, आकाश में बादल नाम मात्र को भी नहीं, फिर वर्षा कैसे होगी? राजन वर्षा होगी, अवश्य होगी। तब किरोड़ी वल्लभ और अधेड़ जोशी के कहने पर महिपाल सहित सब लोग उठकर बाहर खुले मैदान में आ गए। महाराज यहीं पर रुककर हमें वर्षा की प्रतीक्षा करनी है। ठीक पाँच बजे पता नहीं कहाँ से आकर आकाश में काली घटाएँ छा गई। चमत्कार! दोनों जोशियों का कथन सच निकला। अब देखना यह कि वर्षा पाँच बजकर दस मिनट पर होती है पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर। धीरे धीरे दस मिनट बीत गए, पर धरती पर वर्षा की एक भी बूंद न पड़ी। यह देखकर अधेड़ जोशी बोला, चौंका, यह क्या वर्षा क्यों नहीं? आज से पहले तो मेरी गणना गणना कभी झूठ नहीं हुई, फिर आज यह अनहोनी क्यों? जैसे ही पाँच बजकर पंद्रह मिनट हुआ, वर्षा की झड़ी लग गई। वो आखिर वर्षा हो ही गई। युवा जोशी की भविष्यवाणी अक्सर सत्य निकली। तभी वर्षा के साथ साथ ओले भी पड़ने लगे। यह भी भविष्यवाणी सच हो गई। अब इन ओलों को तुलवा कर देखा जाए कि इनका वजन कितना है।
राजा महिपाल के आदेश पर एक सेवक दौड़कर तराजू ले उसने तराजू पर रखकर एक एक करके कई ओले तोले। महाराज, कोई भी ओला पूरी छटाक का नहीं है, कोई तो माह से कम है, कोई तीन माह से कम है। आश्चर्य है, युवा जोशी की दूसरी भविष्यवाणी भी अक्सर सत्य निकली। इधर अधेड़ जोशी का चेहरा हार से पीला पड़ गया था। आज मैं एक युवक से जोशी विधा में हार गया। यह युवक तो मुझसे भी ज़्यादा जोशी विधा में पारंगत निकला, इसका परिचय जानना चाहिए। उसने किरोड़ी वल्लभ से कहा, युवक निश्चय तुम बहुत होनहार हो, मैं अपनी हार स्वीकार करता हूँ, लेकिन यह तो बता कि तुम किसके पुत्र हो? मान्यवर, मैं अपने पिता को नहीं, अपने पुरुषार्थ के पल पर आगे बढ़ा इसलिए पिता का नाम नहीं बताऊँगा। लगता है तुम किसी बात पर अपने पिता से रुष्ट हो। चलो अपने पिता का नाम से अपनी माँ व अपने नगर का नाम ही बता दो। तो सुनिए, मैं विराटनगर का रहने वाला हूँ। मेरा नाम किरोड़ी वल्लभ है और मेरी माता का नाम ललिता है। किरोड़ी वल्लभ का परिचय पाकर अधेड़ जोशी हतप्रभ रह गया। तुम ललिता के पुत्र हो? हाँ, लेकिन तुम यह जानकर चौंक क्यों गए? बेटा, मैं तुम्हारा पिता हरिवल्लभ हूँ। क्या? हाँ बेटा, तुम्हारा जन्म लेते ही मैं घर त्याग कर चला गया था, चला आया था। लेकिन क्यों आपने मुझ पर मेरी माँ पर, पर यह जुल्म क्यों किया? बेटा, तुम्हारी कुंडली में पितृहंता योग था। उस कुंडली के अनुसार तुम्हें तो मंद बुद्धि होना चाहिए था और तुम्हारा कद छोटा होना चाहिए था, लेकिन कुंडली के विपरीत तुम लंबे डील डोल के व अत्यंत बुद्धिमान हो। फिर तुम्हें देखकर मेरी मृत्यु भी नहीं हुई। समझ में नहीं आ रहा कि तुम्हारी जन्म पत्री की बात इस प्रकार झूठी कैसे हुई। वो तो यह कारण था आपके घर छोड़कर चले जाने का। हाँ बेटा, मेरे घर परित्याग का यही कारण था। पिताजी, अब मैं आपको बताता हूँ कि आपके द्वारा बनाई गई मेरी जन्मपत्री झूठी कैसे सिद्ध सिद्ध हो गई। सुनिस गंगादाई ने मेरे जन्म के तुरंत बाद ही गुलाब का फूल कक्ष से बाहर फेंकने में देरी कर दी होगी। आपने गुलाब के फूल को देखकर ही मेरे जन्म के समय का गलत अंदाजा लगा लगाया उसी समय गलत समय के अनुसार ही आपने मेरी जन्म पत्री बनाई होगी। इसलिए जब जन्म पत्री सही नहीं बनी तो उसमें लिखी बातें भला कैसे सच निकलती। वो गलत गणना के कारण मैं इतने वर्षों तक अपने परिवार से दूर भटकता रहा। पिताजी, शायद हमारी किस्मत में ऐसा ही लिखा था, इसलिए कुछ दुख दुख ने दुखी न होइए। तुम जैसा विद्वान बेटा पाकर मैं आज अपने आप को गौरवान्वित अनुभव कर रहा हूँ। आओ मेरे सीने से लग जाओ। किरोड़ी वल्लभ का आगे बढ़कर पिता की छाती से किरोड़ी वल्लभ आगे बढ़कर पिता की छाती से लग गया। हरिवल्लभ की आंखों में खुशी के आंसू बहने लगे। बाप बेटे का यह अनोखा मिलन देखकर सब लोग हैरान थे। राजा महिपाल ने भी मुस्कुराकर यही यही कहा, भाई वाह, बाप बेटे की कैसी सुंदर जोड़ी है। Baap Sher To Beta Shawa Sher है। कुछ पल बाद, किरोड़ी वल्लभ, यह तो बता तुमने वर्षा वर्षा के सही समय और ओलों के सही वजन को किस प्रकार जाना? महाराज, यह तो बड़ी सरल बात है। पाँच बजकर दस मिनट पर बूंदे आकाश में बनी।
उन्हें धरती पर आने में पाँच मिनट तो लगने ही थे। इस प्रकार ओला आकाश से तो छटाक का गिरा था, पर ज़मीन तक पहुँचते पहुँचते दो तीन माह से तो गलेगा ही। महाराज, गणित का शुद्ध होना ही पर्याप्त नहीं, फल फल बताते समय व्यापारिक बुद्धि प्रयोग भी अनिवार्य है। मैंने ज्योतिषी और व्यवहारिक बुद्धि का प्रयोग करके सही भविष्यवाणी की थी। किरोड़ी वल्लभ, निश्चय तुम अत्यंत विद्वान हो। हम कई वर्षों से ऐसे ही सुपात्र की तलाश में थे। किरोड़ी वल्लभ, हम तुम्हें अपना दामाद बनाना चाहते हैं। हमारी पुत्री राजकुमारी चंद्रिका के साथ तुम्हें विवाह करने में कोई ऐतराज तो नहीं है? क्षमा करें महाराज, इस समय मेरे पिता यही मौजूद है। आप मेरे विवाह की बात उन्हीं से कीजिए। वो यह तो मैं भूल ही गया था। तत्पश्चात हरिवल्लभ जी, क्या आपको एक रिश्ता स्वीकार है? क्यों नहीं महाराज, आपसे रिश्ता जोड़कर मैं अपने आप को गौरवान्वित महसूस करूँगा। तो आइए हम आइए हमारे साथ महल में चलिए, आज से आप हमारे राज के मेहमान हैं। चलिए राजन। महिपाल ने पिता पुत्र को सादर राज के अतिथि गृह में ठहराया। हरिवल्लभ जी, कल सुबह बेला में राजकुमारी चंद्रिका हरिवल्लभ का विवाह होगा। जैसा आप ठीक समझे कीजिए महाराज। एक तो राज्य में वर्षा होने की खुशी, दूसरे राजकुमारी चंद्रिका के विवाह के उपलक्ष्य में नगर को पूरी तरह से सजाया गया। शुभ मुहूर्त में दूसरे दिन चंद्रिका व किरोड़ी वल्लभ का विवाह हुआ। हरिवल्लभ व किरोड़ी वल्लभ कई दिन तक महिपाल के मेहमान बनकर प्रसाद नगर में रहे। एक दिन महाराज, अब हमें आज्ञा दीजिए, घर पर मेरी बूढ़ी माँ मेरी राह देख रही होगी। ठीक है बेटा, हम तुम्हारी विदाई का प्रबंध करते हैं। महिपाल ने पूरे दान दहेज के साथ चंद्रिका को किरोड़ी किराड़ी किरोड़ी वल्लभ के साथ विदा किया। किरोड़ी वल्लभ पिता व पत्नी के साथ विपुल ऋषि के आश्रम में पहुँचा। यह तुम कहाँ आ गए किरोड़ी वल्लभ? यह तो मेरे गुरु विपुल ऋषि का आश्रम है। पिताजी, मैंने भी आपके गुरु से शिक्षा ली है। तब यह दोनों विपुल ऋषि के पास पहुँचे। कैसा दुर्लभ दृश्य है, आज बाप बेटे दोनों एक साथ शिक्षा के रूप में मेरे चरण छू रहे हैं, शिक्षा के रूप में मेरे चरण छू रहे हैं। चंद्रिका ने भी आगे बढ़कर ऋषि से आशीर्वाद लिया। तब किरोड़ी वल्लभ ने ऋषि को बताया कि उसने किस प्रकार प्रसाद नगर में सही भविष्यवाणी की थी। सारी बात जानकर किरोड़ी वल्लभ, आज तुम दूसरी परीक्षा में उत्तीर्ण हुए, अब तुम सहर्ष अपने घर वापस जा सकते हो, जैसी आपकी आज्ञा गुरुदेव। विपुल ऋषि से आशीर्वाद ले किरोड़ी वल्लभ आश्रम से अपने नगर की ओर चल पड़ा। राह में खंडर के बाहर उसने रथ रुकवाया। रथ से उतरकर वह खंडर में गया। नागिन, मैं आ गया हूँ। ठीक है, अब तुम अपना खजाना संभालो। कहकर नागिन रेंगती हुई झाड़ियों में लोप हो गई। तब सेवकों ने उसने सेवकों से उसने सारे खजाने को हाथी घोड़ों पर लदवा दिया। किरोड़ी वल्लभ जब धन दौलत वह पूरे लाव लश्कर के साथ विराट नगर पहुँचा तो ललिता पति पुत्र पति पुत्र व पुत्र वधु को देखकर निहाल उठी। निहाल उठी। उसके अच्छे दिन फिर वापस लौट आए थे। समाप्त दोस्तों, बहुत अच्छी कहानी थी। ज़रूर लाइक सब्सक्राइब।